तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग डिटेल्स रिव्यू करने वाले हैं Nippon India Nifty 500 equal weightage index fund का। दोस्तों ये NFO जल्दी आपको ओपन होते देखने को मिल जाएगा। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग इस NFO से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन के बारे में जानेंगे, जैसे कि इस NFO के फंड मैनेजर्स कौन है, ये NFO जिस बेंचमार्क को फॉलो करेगा उसने अभी किस टाइप के रिटर्न दिए हैं, ये NFO किन कंपनियों के अंदर इन्वेस्ट करेगा, किन सेक्टर्स के अंदर इन्वेस्ट करेगा, इसके साथ ही NFO कब ओपन होगा, कब ये NFO क्लोज होने वाला है, मिनिमम इन्वेस्टमेंट आपको कितनी करनी होगी। इस वीडियो के अंदर हम लोग इस NFO की सभी डिटेल्स जानने वाले हैं और फ्यूचर्स में आपको ये फंड किस तरीके के रिटर्न प्रोवाइड करेगा इसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और इस NFO के बारे में डिटेल्स में जान लेते हैं। इस NFO का डिटेल एनालिसिस करने के लिए हम लोग एक वेबसाइट की मदद लेते हैं जिसका नाम है money mint idea dot com. तो आप भी अगर इस NFO के बारे में डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो गूगल में आपको सर्च कर देना है मनी मिंट आइडिया। जैसे आप मनी मिंट आइडिया सर्च करेंगे, यहाँ पे देखिए न्यू NFO फंड ऑफर है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो मनी मिंट आइडिया वाले NFO सेक्शन में आप आ जाएंगे। यहाँ पे देखिए ये फंड आपको देखने को मिल जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको पेज को नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे इस फंड से रिलेटेड सभी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। यहाँ पे अगर हम लोग इस स्कीम टाइप की बात करें तो ये स्कीम एक ओपन एंडेड टाइप की स्कीम रहने वाली है। ये स्कीम रेप्लिकेट करेगी और ट्रैकिंग करेगी Nifty 500 equal weightage index को। तो इसी इंडेक्स के हिसाब से आपको रिटर्न मिलेंगे। इसी इंडेक्स की जो कंपनियां रहेगी उसके अंदर आपका पैसा इन्वेस्ट किया जाएगा। यहाँ पे हमें उन कंपनियों के बारे में बताया जाता है जो कंपनियां इस इंडेक्स के अंदर मौजूद रहने वाली है। तो सबसे ज्यादा जो वेटेज रहने वाला है वो इंडिया सीमेंट लिमिटेड का रहने वाला है, इसका वेटेज यहाँ पे 0.30 रहने वाला है। उसके बाद यहाँ पे रेल विकास निगम लिमिटेड हमें देखने को मिल जाता है जिसका वेटेज हमें 0.28 देखने को मिल जाएगा। उसके साथ ही हमें और काफी सारी कंपनियां देखने को मिल जाती है। जो न्यू एज कंपनी है वो इस फंड के अंदर मौजूद है। तो ये फंड थोड़ा सा रिस्की हो सकता है क्योंकि इस फंड के अंदर पैसा लगने वाला है वो काफी रिस्की कंपनियों के अंदर लगने वाला है, तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। बट अगर हम लोग निप्पॉन की बात करें तो स्मॉल कैटेगरी के अंदर इस फंड ने काफी जबरदस्त रिटर्न दिए हैं, उनके बारे में भी आप डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो आगे मैं आपको बताऊंगा कैसे चेक करना है, निप्पॉन ने कितना रिटर्न दिया है। यहाँ पे देखिए उन कंपनियों की सभी इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपको मिल जाएगी। यहाँ पे आपको इस NFO की और इंपॉर्टेंट डिटेल्स मिल जाएगी, जैसे कि यहाँ पे हमें स्कीम के बारे में बताया जाता है। तो यहाँ पे देखिए Nippon India का ये 500 इक्वल वेटेज इंडेक्स फॉलो करेगा। इसका जो एनएवी का ऑफर प्राइस रहने वाला है वो दस रुपए पर यूनिट रहने वाला है। स्कीम टाइप की बात करें तो ये स्कीम एक ओपन एंडेड टाइप की स्कीम रहने वाली है। ये NFO हमें 21 अगस्त को ओपन होते देखने को मिल जाएगा। ये NFO हमें 4 सितंबर को क्लोज होते देखने को मिल जाएगा। इस NFO के अंदर हमें 10 सितंबर को अलॉटमेंट मिलने वाली है। इस NFO की कैटेगरी टाइप की बात करें तो ये स्कीम एक इंडेक्स को फॉलो करेगी, देन उसी के हिसाब से आपको रिटर्न देगी। मिनिमम इन्वेस्टमेंट की बात करें तो यहाँ पे एक हजार रुपये आपका इन्वेस्टमेंट रहने वाला है। इस फंड का कोई भी लॉकिंग पीरियड नहीं है, यानी कि आप इस फंड के अंदर से कभी भी अपना पैसा विड्रॉ कर सकते हैं। इस फंड के रिस्क टाइप की बात करें तो रिस्क यहाँ पे वेरी हाई रहने वाला है। यहाँ पे आप इस फंड का बेंचमार्क देख सकते हैं। यहाँ पे हमें इस स्कीम के ऑब्जेक्टिव के बारे में बताया जाता है। यहाँ पे इस फंड की कुछ और इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाएगी, जैसे कि यहाँ पे एग्जिट लोड आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे एंट्री लोड और एग्जिट लोड दोनों फ्री है। यहाँ पे आपको स्टाम्प ड्यूटी मिल जाएगा। यहाँ पे मिनिमम इन्वेस्टमेंट मिल जाएगा और यहाँ पे मिनिमम एसआईपी आप हंड्रेड रुपीज से अपना स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हमें इस स्कीम के वेटेज इंडेक्स के अंदर एसेट एलोकेशंस के बारे में बताया जाता है। तो जो ज्यादातर पैसा रहेगा वो इसी इंडेक्स के अंदर इन्वेस्ट किया जाएगा। 95% तक आपका पैसा इन्वेस्ट किया जाएगा और मैक्सिमम यहाँ पे 100% तक इसके अंदर पैसा इन्वेस्ट किया जाएगा। अगर फंड मैनेजर्स को कहीं लगता है कि अगर उन्हें कहीं और अपॉर्चुनिटीज मिल जाती है, जैसे कैश मार्केट, लिक्विडिटी मार्केट या किसी और म्यूचुअल फंड के अंदर, वो इस फंड का 5% तक पैसा यूज करते हैं और इन जगह पर वो फंड मैनेजर इन्वेस्ट करने के बारे में सोच सकते हैं। यहाँ पे हमें फंड मैनेजर्स के बारे में बताया जाता है। तो यहाँ पे आप उस फंड मैनेजर्स की डिटेल्स देख सकते हैं, उनका यहाँ पे क्वालिफिकेशन देख सकते हैं, उन्हें इस इंडस्ट्री के अंदर कितना एक्सपीरियंस है इसके बारे में आप देख सकते हैं। यहाँ पे इस इंडस्ट्री में उन्हें कितना एक्सपीरियंस है, किन कंपनियों के साथ वो काम कर चुके हैं, उसके बारे में आपको डिटेल्स में जानकारी मिल जाएगी। यहाँ पे हमें इस इंडेक्स फंड के रिटर्न दिखाए जाते हैं। तो अगर आप इस फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके के रिटर्न देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर आप एक क्वार्टर का देखेंगे तो चार परसेंट तक का रिटर्न मिला है लोगों को। सिक्स मंथ का देखेंगे तो उन्हें उनतीस परसेंट से ज्यादा का रिटर्न मिला है। एक साल के अगर आप रिटर्न देखेंगे तो छप्पन परसेंट से ज्यादा का रिटर्न उन्हें देखने को मिला है। अगर किसी ने इस इंडेक्स के अंदर पांच साल के लिए इन्वेस्ट किया है तो उन्हें तीस परसेंट से ज्यादा का रिटर्न मिला है। और जब से ये इंडेक्स स्टार्ट हुआ है, जब से लो, जो लोग इस फंड इंडेक्स के साथ जुड़े हुए हैं उन्हें अराउंड सोलह परसेंट से भी ज्यादा का रिटर्न मिला है, यानी मोटा माटी साढ़े सोलह परसेंट तक का उन्हें रिटर्न मिल चुका है। यहाँ पे हमें इस फंड के वेटेज और सेक्टर के बारे में बताया जाता है, यानी किन सेक्टर्स के अंदर ये फंड ज्यादा पैसा इन्वेस्ट करेगा। सबसे ज्यादा जो पैसा इनका इन्वेस्टमेंट होगा वो फाइनेंशियल सर्विसेज के अंदर किया जाएगा। इसके अंदर अठारह परसेंट से भी ज्यादा इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। इसके साथ ही जो गुड्स और कैपिटल्स रहते हैं उसके अंदर ग्यारह परसेंट से ज्यादा, हेल्थ केयर के अंदर साढ़े नौ परसेंट से ज्यादा, केमिकल्स के अंदर सात परसेंट के समथिंग, ऑटोमोबाइल और ऑटो कंपोनेंट से रिलेटेड साढ़े छह परसेंट के something, fast moving consumer goods के अंदर छह परसेंट से ज्यादा। ऐसे जिन भी सेक्टर्स की आप डिटेल देखना चाहते हैं आप खुद से भी मनी मिंट आइडिया के ऊपर सारी डिटेल्स आके यहाँ पे चेक कर सकते हैं। और अगर आप इस फंड के अंदर अप्लाई करते हैं तो आपको अपनी अलॉटमेंट के फिनटेक की ऑफिशियल वेबसाइट पे चेक कर लेनी। यहाँ पे आप अपनी अलॉटमेंट से रिलेटेड सभी इंफॉर्मेशन चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोग को काफी अच्छा लगा होगा।
और इस NFO से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन आपको मिल चुकी होगी। फिर भी अगर आपका कोई डाउट है तो यहाँ वेबसाइट पे भी आप कमेंट कर सकते हैं और इस यूट्यूब चैनल के ऊपर भी कमेंट कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा एक चैनल रिप्लाई देने की। चलिए दोस्तों, मिलते हैं और किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। चलिए धन्यवाद।